हेलो my lovely bakers तो ये टू टायर का केक ऑर्डर आया था जो कि रात को आया था और सुबह उनको चाहिए था ग्यारह बजे। तो ये था क्या ना एंगेजमेंट के लिए केक। तो मैंने लिया ली हूँ एक एट इंच का टिन और ये एक फाइव इंच का टिन। आप जो भी टिन यूज़ कर रहे हैं ना, थ्री इंचेस गैप मेंटेन कीजिए टू टायर के लिए। मैं इतना करती हूँ ताकि साइड में थोड़ा सा स्पेस बचता है कि कुछ डिज़ाइन कर पाए या कुछ। और बड़ी वाली केक को मैंने तीन लेयर में कट कर लिया और छोटी वाली को भी तीन लेयर में। छोटी वाली मेरी थोड़ी सी नीचे चिपक गया था, जितना बचा कुचा निकला मैं उसको मिडल में दे दिया। का ये केक डेढ़ किलो का था तो मैं थ्री सिक्स हंड्रेड ग्राम के करीब प्रीमिक्स लिया हूँ और सिक्स हंड्रेड ग्राम क्रीम भी यूज़ की हूँ। और ये थोड़ा सा क्रीम इसमें मतलब ज़्यादा डेकोरेशन नहीं होता है तो बच जाता है, वेट भी मेंटेन हो जाता है। और देखिए मैं जिस तरह स्पैचुला से मतलब पहले हमें केक की लेयरिंग कर लेना है, फिर इसको बोर्ड पर लगा लेना है थोड़ा सा क्रीम दे करके, फिर शुगर सिरप से मॉइस्ट कर लेना है, फिर इसके ऊपर हमें अभी अपना क्रीम स्प्रेड करने कर लेना है और जो भी फ्लेवर का केक होगा उसको हमें अच्छी तरीके से फ्लेवरिंग मतलब क्रस वगैरह ऐड कर देना है। मैंने ऐड करके इसको भी स्प्रेड कर दिया। और जो इस केक को मैं तीन लेयर में कट किया था तो डोम शेप का थोड़ा सा आ गया था, तो इसके लिए मैंने क्या किया ना, उसको मिडिल में दे दिया और ऊपर का जो ज़्यादा डोम का था उसको निकाल करके साइड में दे करके इसको इस तरह एडजस्ट कर लिया। और टॉप लेयर में मैंने भी एक अच्छी वाला मतलब मिडिल वाला लेयर दे दिया। तो देखिए इस तरह से हमारा जो नीचे वाला केक था उसको मैं फिनिशिंग कर रही हूँ और जितना साइड में भी क्रीम था उसको लगा रही हूँ, क्रम्स ज़्यादा ना निकले इसके लिए साइड में क्रीम लगा रही हूँ। एक्स्ट्रा जितना क्रीम ऊपर था निकाल करके, मैं क्रम कोटिंग तो नहीं करती हूँ लेकिन ये एक्स्ट्रा क्रीम्स था इसीलिए मैं यूज़ कर लिया। और अभी हमें इसको आ, हमारा जो पाइपिंग बैग में यूज़ करके हमेशा करती हूँ इसको डेकोरेट उसी तरह ही करना है। और साइड्स का जितना भी क्रम्स गिरा हुआ था मैंने क्लीन कर लिया और एक पाइपिंग बैग में मैंने क्रीम भर लिया और साइड में इस तरह लगा करके इसको पैलेट नाइफ के मदद से मैं स्प्रेड कर रही हूँ। और इसको इस तरह मतलब स्प्रेड करके पूरा फिनिशिंग नहीं देना है क्योंकि हमें इस केक को पिंक कलर का बनाना है, इसीलिए मैंने बरगंडी और रेड, पहले बरगंडी कलर मिक्स किया कि केक में, फिर रेड कलर मिक्स करके ये कलर लाई क्योंकि ये कलर मुझे दिया गया था, इस तरह की केक चाहिए था तो इसीलिए मैंने दो कलर मिक्स करके इसको बनाई। और नीचे वाला हमारा केक बन करके रेडी हो गया। और मैं आइसक्रीम स्टिक्स इसके अंदर डाल रही हूँ ताकि ऊपर का लोड नीचे अच्छी तरीके से आए और ये स्प्लिट ना हो। एमर मतलब जल्दी जल्दी मैं बना रही थी, सुबह बना रही थी और इसको तुरंत ही डिलीवरी देना था, इसीलिए फ्रीज में सेट होने के लिए टाइम भी नहीं था, इसीलिए अच्छी तरीके से मैं लोड इसके अंदर नीचे जा पाए मैं आइसक्रीम स्टिक्स लगा लिया। और आप चाहे तो वुडन डावल्स एक्चुअली यूज़ होता है, वो ज़्यादा कष्ट आ जाता है, यहाँ पर अवेलेबल भी नहीं है, इसीलिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। उसी तरह ही हमें नीचे वाला का जो केक उसको फ्रीज में रख लेना है और ऊपर वाला का जो छोटा वाला केक है उसी तरह सेम प्रोसेस में हमें इसको बना लेना है। और बनाने के बाद फिर हमारा बारी आया इसको लिफ्ट करने। लिफ्ट करने के लिए मैं तो बहुत बार केक्स में दिखा चुकी हूँ, फिर भी दिखा रही हूँ। बड़ा वाला स्पैचुला लेकर के मैं इसको उठा लिया। और आप जब छोटा केक बनाए थे ना तब नीचे वाले मतलब जो सबसे बटम लेयर है उसमें ट्राई कीजिए कि शुगर सिरप ज़्यादा ना दे ताकि केक टूटे ना जब आप लिफ्ट करेंगे छोटा वाला को। लिफ्ट करके धीरे से मैंने निकाल लिया और जहाँ पर देख सकते हैं वहाँ पर थोड़ा सा हमारा क्रीम इधर उधर हो गया, वो डिज़ाइन से हम छुपा लेंगे। डिज़ाइन था इसीलिए मैं फिनिशिंग नहीं की, नहीं तो तुरंत स्क्रैपर लेके इसको क्रीम लगा करके फिनिशिंग कर लेती। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ टूथपिक्स, और टूथपिक्स मतलब टूथपिक्स नहीं तो ये बड़ा वाला जो टीका स्टिक्स आता है उसको यूज़ कर रही हूँ। आप इसमें एक्चुअली में वुडन डावल्स यूज होता है, लेकिन जिस तरह बोली कि नहीं अवेलेबल था, यहाँ पर नहीं मिलता है लोकल शॉप्स में, तो मैं इसलिए टीका स्टिक्स यूज़ कर रही हूँ ताकि अपनी जगह से ना हिले, दूर जाता है ना केक, मतलब घर के पास में तो नहीं है, तीन चार किलोमीटर पाँच किलोमीटर भी जाए ना, डर रहता है कि कहीं केक स्लाइड ना कर जाए, इसीलिए इसको यूज़ करना ज़रूरी है। मैं अच्छे तरीके से सेट कर रही हूँ। अगर आप केक को सेट करने के लिए टाइम नहीं है ना तो आप ज़्यादा यूज़ कीजिए। हाँ, और एक चीज़ मैं कस्टमर को इन्फॉर्म कर कर देती हूँ कि ये सब यूज़ हुआ है, आपको भी इन्फॉर्म कर देना चाहिए, नहीं तो फिर वो लोग सोचेंगे कि ये क्या निकलेगा और कोई कुछ भी मतलब इधर उधर मतलब गलत इंसिडेंट ना हो जाए, इसीलिए इन्फॉर्म करना ज़रूरी है। अभी मैं नीचे थोड़ा सा वही कलर क्रीम लेकर के क्लोज स्टार वाला nozzle यूज़ करके बॉर्डर्स बना रही हूँ। नीचे जैसे बनाऊंगी ऊपर भी मैं उसी तरह ही बॉर्डर्स बना रही हूँ। देखिए तो ये पूरा डिज़ाइन मुझे दिया गया था, मैं उसी सेम प्रोसेस में ही मतलब सेम डिज़ाइन को ही बनाई। और कहीं पर मतलब इधर उधर कुछ चाहिए मॉडिफिकेशन तो मैं ज़्यादा नहीं करती हूँ, लेकिन स्प्रिंकल वगैरह मैं अपने आप से करती हूँ। और ये मैं ले रही हूँ अपना जो रोज़ पेटल का nozzle आता है उसको वही सेम कलर क्रीम्स में भर करके उसको रोज़ बना लिया उल्टा यू कर करके। और थोड़ा सा ये आगे की तरफ झुका हुआ था तो इसीलिए मैं थोड़ा सा क्रीम लगा लिया और झुका हुआ जिस तरह रखना था रख लिया। और तीन इस तरह रख लिया, आपको दिख रहा होगा थोड़ा सा स्काई कलर का दिख रहा था, मेरे पास क्रीम ख़त्म हो गया था तो बचा हुआ प्रीवियस डे का था स्काई कलर का, तो उसको थोड़ा सा दे दिया नीचे ताकि ये छुप जाएगा, हम जब लिप्स बनाएंगे तो कुछ भी पता नहीं चलेगा, इसीलिए मैंने यूज़ कर लिया। आप देख सकते हैं वो छुप गया पूरा, मतलब हम जितना भी लिप्स बनाए। और।
अभी थोड़ा सा चेरी लगा रही हूँ, ये भी डिज़ाइन में था जिस तरह सा इस तरह मैं बना रही हूँ। और अभी थोड़ा सा हमें गोल्डन वाला जो स्प्रिंकल हमारा आता है उसको स्प्रिंकल कर लेना है। मैं छोटा वाला यूज़ कर रही हूँ क्योंकि उसमें भी छोटा वाला था, उसमें शायद वाइट कलर का था, लेकिन इसके साथ गोल्डन कलर अच्छा जाएगा इसीलिए मैं गोल्डन कलर का यूज़ कर लिया। और थोड़ा सा हमारा सिल्वर स्प्रे कर रही हूँ पूरी केक के, मतलब चारों तरफ कर रही हूँ ताकि शाइनी सा लुक दे और हमारा केक बिल्कुल शाइनी शाइनी दिखे, अच्छा दिखे, इसीलिए। फिर हमारा आप देख सकते हैं केक पूरा कंप्लीट हो गया है अभी। तो फ्रेंड्स देखिए केक कुछ इस तरह दिख रहा था। तो ये जो नाम मैंने लिखी हूँ वो फॉन्डेंट कटर से लिखी थी। इस केक का प्राइस मैंने, मतलब इस केक को मैं 950 में सेल किया और इसको कैसे एक बॉक्स में पैक करना है तो आज मैं वो दिखाऊंगी। इस केक का तो वीडियो मैं नहीं ले पाई थी क्योंकि बहुत ही जल्दी में थी, वो डॉल केक का मैंने ली थी लेकिन वो शेयर करने के लिए भूल गई थी। तो देखिए मैं बॉक्स लेकर के साइड में इस तरह स्टैपल कर रही हूँ। स्टैपल करने के बाद मतलब स्टैपलर से इसको फिक्स करना है पूरा, फिक्स करने से हिलेगा नहीं। दोनों साइड मैंने उसी तरह पूरा फिक्स कर लिया, ऊंचा ऊंचा देखिए पूरा एंड टू एंड लेकर के, ताकि हमें हाइट वाला वो मिल जाए। अभी हमें क्या करना है ना, वो केक को एंटर करना है, मतलब केक को जिस तरह रखना है रख लेना है और फिर वो जो सामने वाला था उसको भी फिक्स कर लेना है बॉक्स के अंदर उसको। फिर जो सामने का पार्ट हमारा गैप रह गया उसको अभी हमें न्यूज़पेपर लेकर के, देखिए मैं जिस तरह कर रही हूँ उसी तरह ही आप कर सकते हैं। मैं इस तरह करती हूँ क्योंकि एक तो यहाँ पर मुझे ज़्यादा पैसा नहीं मिलता है, मतलब कहीं पर तो मुझे कहीं से तो एडजस्ट करना पड़ेगा, इसीलिए मैं बॉक्स ये वाला दे देती हूँ ताकि इसमें से मेरा फोर्टी रुपीज़ थर्टी रुपीज़ सेव हो जाए। तो इसी तरह ही मैं करती हूँ। और देखिए वो सामने वाला फिक्स कर लिया सेलो टेप लेकर के न्यूज़पेपर से, और साइड वाला भी बिल्कुल उसी तरह ही कर दे रही हूँ। आप चाहे तो आप भी इस तरह कर सकते हैं, एक बॉक्स में अगर पैक करना चाहते हैं तो, मतलब आपको ज़्यादा अगर कोई पैसा नहीं दे रहा है तो आप इस तरह पैक करके दे सकते हैं। और आपको अच्छा खासा पैसा मिल रहा है तो आप तब अच्छा वाला बॉक्स यूज़ कर सकते हैं। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.